टाटा संघ के मदन चेयरमैन रतन टाटा ने बुधवार 9 अक्टूबर को रात 11 बजे मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में आखिरी सांस ली। पीएम नरेंद्र मोदी से लेकर सलमान खान, कमल हसन और साथ ही राजा मौली समेत कई फ़िल्म सेलिब्रिटीज ने भी रतन टाटा के निधन पर शोक जताया है। रतन टाटा छियासी साल के थे। हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद उन्होंने एक बयान जारी कर कहा था कि उनकी सेहत ठीक है और किसी तरह की चिंता की कोई भी बात नहीं है। रतन टाटा किसी परिचय के मोहताज तो नहीं है। देश की जानी मानी हस्ती रतन टाटा को भारत के दो सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण और पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। आइए जानते हैं रतन टाटा का देश के सबसे बड़े औद्योगिक पति बनने का ये सफर कैसा रहा था। प्रारंभिक जीवन और शिक्षा की सबसे पहले बात करते हैं। नवल टाटा और सुन्नू टाटा के घर 28 दिसंबर उन्नीस को जन्मे रतन टाटा ग्रुप के फाउंडर जमशेद जी टाटा के परपोते थे। उनके माता पिता 10 साल की उम्र में ही अलग हो गए थे और रतन टाटा की दादी ने ही उनकी परवरिश की थी। रतन टाटा ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मुंबई के कैंपियर स्कूल से की और साथ ही उन्होंने आठवीं तक की पढ़ाई यहाँ से पूरी की। इसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए वे मुंबई आ गए और साथ ही जॉन कॉनन स्कूल और शिमला में भी बिशप कॉटन स्कूल वो गए। इसके बाद उन्होंने आपको बता दें कि Riverdale country country school New York शहर में शिक्षा अपनी प्राप्त की। वे कॉर्नेल विश्वविद्यालय और हार्वर्ड बिज़नेस स्कूल के छात्र भी रहे हैं। 21 साल की उम्र में सात उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्हें टाटा ग्रुप का चेयरमैन बना दिया गया था। टाटा ग्रुप का पद संभालते ही क्या-क्या उन्होंने किया था, उनकी उपलब्धियों पर अब बात करेंगे। ग्राफिक्स पर एक नजर डालिए। रतन टाटा ने उन्नीस सौ इक्यानवे में टाटा संघ और टाटा ग्रुप का अध्यक्ष पद संभाला था। 21 वर्षों तक उन्होंने टाटा समूह का नेतृत्व किया और इसे बुलंदियों पर पहुंचाया। उनके नेतृत्व में Tetley tea, Jaguar Land Rover और साथ ही कोरस का अधिग्रहण उन्होंने किया। टाटा नैनो कार भी रतन टाटा की ही देन थी। उनकी देखरेख में टाटा ग्रुप 100 से अधिक देशों में फैल गया था। कैसे बनी देश की सबसे सस्ती कार, अब इस पर बात करते हैं।
उनका जो है किस्सा भी रतन टाटा से ही जुड़ा है, टाटा नैनो से जुड़ा। रतन टाटा ने एक बार मुंबई में तेज बारिश में एक परिवार के चार लोगों को बाइक पर भीगते हुए देखा था। रतन टाटा को इस सीन ने इतना ज़्यादा परेशान किया कि अगले दिन उन्होंने इंजीनियर को बुलवाकर देश की सबसे सस्ती कार बनाने को कहा और यहीं से टाटा नैनो की शुरुआत हुई थी। टाटा नैनो 2008 में लॉन्च हुई थी। हालांकि लोगों को ये कार ज़्यादा पसंद नहीं आई और साल 2020 में इसका जो प्रोडक्शन है वो बंद करना पड़ा। रतन टाटा बुक लवर भी थे। उनको सक्सेस स्टोरी जो है उनकी, उन्हें पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद था, लोगों की सक्सेस स्टोरीज। और एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि रिटायरमेंट के बाद अब वे अपने इस शौक को समय दे रहे हैं, यानी कि बुक्स पढ़ रहे हैं। टाटा को बचपन से ही कम बातचीत करना पसंद था। कारों के बारे में पूछने पर टाटा ने बताया था कि उन्हें कारों से बहुत लगाव था। उन्होंने कहा था कि मुझे पुरानी और नई तरह की दोनों ही तरह की कारों का शौक है और एकाकी और आपको बता दें कि दिखावे से वो काफ़ी ज़्यादा दूर थे और इसके लिए वो जाने भी जाते थे। जेआरडी की तरह रतन टाटा को भी उनकी वक्त की पाबंदी के लिए जाना जाता था। वो ठीक साढ़े छः बजे अपना दफ्तर छोड़ देते थे और अक्सर अगर दफ्तर से उन्हें घर पर कॉल आ जाया करता था काम के सिलसिले में तो वो बुरी तरह से चिढ़ जाया करते थे। वो घर के एकांत में फाइलें और दूसरे कागज़ पढ़ा करते थे। अगर वो मुंबई में होते थे तो वो अपना सप्ताहत जो है वो अलीबाग के अपने फार्म हाउस में बिताना पसंद करते थे। उस दौरान उनके साथ कोई नहीं होता था सिवाय उनके कुत्तों के। उनको ना तो घूमने का शौक था और ना ही भाषण देने का। उनको दिखावे से पूरी तरह से चिढ़ थी। बचपन में जब परिवार की रोल्स रॉयस कार उन्हें स्कूल छोड़ती थी तो वो अक्सर वहाँ पर असहज हो जाया करते थे, क्योंकि इतनी महंगी कार में उन्हें सभी के सामने उतरना पसंद नहीं था, क्योंकि हमने पहले भी कहा कि उन्हें दिखावे का बिल्कुल भी शौक नहीं था। वो कई सारे लोगों के लिए रोल मॉडल रहे हैं।